किसान भाइयों, आपने लीची की फसल में इस प्रकार की समस्या जरूर देखी होगी, क्योंकि यह बहुत ही आम समस्या मगर बहुत ही गंभीर समस्या है, क्योंकि इसके प्रकोप से फसल पूरी तरीके से बर्बाद हो सकती है। अगर इसका प्रबंधन किया जाए तो हम अपने फसलों को होने वाले भारी नुकसान से बचा सकते हैं। जैसा कि अभी आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि पत्तियों का आकार पूरी तरीके से बदल गया है। यह माइट्स यानी कि मकड़ी के प्रकोप से होता है। जब मकड़ियाँ पत्तियों पर अपना इन्फेस्टेशन करती हैं तो वह उससे उसका रस चूस लेती हैं और इस तरीके से वॉल्वेटी यहाँ पे मखमली ग्रोथ पत्तियों के पिछले surface में हम लोग को देखने को मिलता है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और पत्तियाँ कुछ इस प्रकार से हमें देखने को मिलती है। इसके प्रकोप से पैदावार में भारी गिरावट देखने को मिलती है। इसका प्रबंधन करने के लिए फलों की तुड़ाई के पश्चात अफेक्टेड टहनियों की कटाई कर लें और इन कटे हुए अफेक्टेड टहनियों को गड्ढे में दफना दें। जुलाई महीने में क्लोरफेनापायर टेन ई सी या प्रोपरगाइट फिफ्टी सेवन ई सी मकड़ी नाशक रसायन का छिड़काव तीन मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर पंद्रह दिनों के अंतराल पर दो बार करें। फिर से अक्टूबर महीने में ग्रसित टहनियों की कटाई छटाई के बाद इसी घोल का स्प्रे करें। अगर आपको इस मकड़ी का प्रकोप फिर से दिखाई देता है तो इसी घोल का प्रयोग आपको करना है, मगर ध्यान रहे कि इसका प्रयोग आपको जब इसका फ्लश निकल जाए उसके बाद करना है और फूल खिलने से पहले ही इसका प्रयोग करना है।